दोस्तों नमस्कार, मैं Rajiv Shishir Nagar आज आपके सामने networkmarketing को डिकोड करने की बात करने वाला हूँ। आज के समय की सबसे बड़ी समस्या क्या है? आज लोग बार-बार हर लोग ये कंप्लेन करते हैं कि networkmarketing में प्रॉस्पेक्ट्स नहीं मिल रहे हैं, networkmarketing में लोगों को जुगाड़ नहीं कर पा रहे हैं। उसका एक सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है, networkmarketing communication का बिजनेस है, या किसी भी प्रकार का मार्केटिंग हो, सेल्स हो, वो communication का बिजनेस है। अभी communication क्या है sir? Communication is a process of acting on information. Communication जो होता है, हम जो इंफॉर्मेशन रिसीव करते हैं या हम जो इंफॉर्मेशन किसी को देते हैं, उसको हम प्रॉपरली उसके ऊपर में काम करते हैं, उसको communication कहते हैं। तो communication जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी प्रकार के मार्केटिंग में। अब आपका नेटवर्क क्या है? आपका जो सोशल कांटेक्ट है, आपका जो पूरे समाज का जो कांटेक्ट है, चाहे हो अपने पर्सनल कांटेक्ट हो, चाहे हो फैमिली के कांटेक्ट हो, चाहे हो आपके नेबर्स के कांटेक्ट हो, चाहे वो पब्लिक कांटेक्ट हो, चाहे वो स्ट्रेंजर्स के साथ आप कांटेक्ट करते हैं, तो communication इसके अंदर में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अब communication है क्या सर? मैंने स्पीकर्स इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रेलिया से मास्टरिंग communication फॉर इन्फ्लुएंस के ऊपर में एक कोर्स किया है, जिसके आधार के ऊपर में मुझे समझ में आया कि communication जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है नेटवर्क को बिल्ड करने में, अपने प्रोस्पेक्ट के साथ बात करके बिजनेस लाने में, networkmarketing में communication बहुत बड़ा प्ले, रोल प्ले करता है। वो पर्सनल communication के लिए हो, वो आपका प्रोफेशनल कंटेक्स्ट में प्रोफेशनल communication के लिए हो, लेकिन communication जो है, ये जो बातचीत है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि communication के अंदर में जो मान लीजिए मैंने किसी व्यक्ति को कांटेक्ट करना है, तो मैं सबसे पहले उस माध्यम को देखूंगा। तो अभी जैसे मैं आपके साथ कम्युनिकेट कर रहा हूं, तो मैंने माध्यम क्या ढूंढा है? मैंने व्लॉग ढूंढा है। व्लॉग का मतलब मैंने वीडियो को अपना चैनल बनाया। तो अभी क्या है, मैं अगर आपसे बात कर रहा हूं तो मैं एक सेंडर बन जाता हूं, मैं मैसेज को सेंड करने वाला हूं। अब सामने वाला मैसेज को रिसीव करेगा।
तो between sending and receiving there is a channel involve. वो माध्यम आपका फोन भी हो सकता है, वो माध्यम आपका रिटर्न communication के माध्यम से ईमेल भी हो सकता है, आप किसी को लेटर भी लिख सकते हैं, आप किसी को फैक्स भी कर सकते हैं। तो चैनल सेंडिंग और रिसीविंग के बीच में जो चैनल होता है ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अभी एक सेंडर जब एक रिसीवर को मैसेज भेजता है तो चैनल को यूज करने के बाद वो सामने वाला जो रिसीवर है वो मैसेज को इंटरप्रिटेट करता है। वो इंटरप्रिटेड मैसेज को कब कर सकता है? जब वो मैसेज को बड़े ध्यान से सुनता है। तो communication के अंदर में लिसनिंग जो है, सुनना जो है, वो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सामने वाले ने अगर मैसेज को प्रॉपर तरीके से सुन लिया तो उसको इंटरप्रिटेशन होगा कि सेंडर जो है वो क्या बोल रहा है रिसीवर को। अब रिसीवर ने जब मैसेज को इंटरप्रेट कर लिया, इंटरप्रिटेट कर लिया, तो रिसीवर जो है वो फीडबैक देगा। तो वो फीडबैक जो है वो मैसेज के माध्यम से वो फीडबैक देता है। तो communication के अंदर में बोलने वाला जब बोलता है तो उस समय भी एक नॉइस होता है, एक्सटर्नल नॉइस हो, माने बाहरी नॉइस हो। रिसीवर जब मैसेज को रिसीव करता है तब भी नॉइस होता है, उसके लिए भी एक एक्सटर्नल नॉइस होता है, एक इंटरनल नॉइस होता है। अब कई बार क्या होता है कि मैंने 11 बजे जाके अपने ऑफिस में जाके अपने प्रोस्पेक्ट्स के साथ बात करना है, लेकिन किसी कारणवश मेरे घर में कोई समस्या हो गई, कोई वार्तालाप ऐसी हो गई जिससे मेरा इंटरनल जो माइंड है वो डिस्टर्ब हो गया, क्योंकि नॉइस क्रिएट हो गया, तो मैं अपने मैसेज को अच्छी तरह से नहीं दे पाऊंगा। अब इसके बाद जब आप किसी प्रोस्पेक्ट से मिलते हैं, किसी मीटिंग में जाते हैं, किसी से बात करते हैं, तो जो सबसे बड़ा मेजर चीज जो रोल प्ले करता है उसको अंग्रेजी में kinesics बोलते हैं। kinesics जो होता है वो आपका फेशियल बिहेवियर होता है, वो आपका बॉडी मूवमेंट होता है, वो आपका गेस्चर होता है, वो आपका पोस्चर होता है। तो क्या होता है कि जब आप अपने पोस्चर के माध्यम से, बॉडी मूवमेंट के माध्यम से आप किसी के साथ जब बात करते हैं और उसको जब समझाते हैं, communication किस लिए करते हैं? communication हम अपनी सोच को बयां करने के लिए करते हैं, एक्सप्लेन करने के लिए करते हैं।
समझाने के लिए करते हैं। हम communication का यूज करते हैं किसी की मीटिंग, किसी के साथ मीटिंग को होस्ट करने के लिए करते हैं। अभी जैसे मैं आपके साथ बात कर रहा हूं तो मैं एज ए स्पीकर आपके साथ बात कर रहा हूं, तो मैं अभी आपके साथ स्पीकिंग कर रहा हूं। और सबसे बड़ी चीज है कि आपको कम्युनिकेट करने के लिए आपको एक अच्छा श्रोता होना जरूरी है। आपने कोई बात कहा, सामने वाले ने उस बात को सुना और सुनने के बाद उन्होंने आपको अपनी प्रतिक्रिया बताई, तो ये एक बहुत बड़ा पार्ट हो गया। अभी कंटेक्स्ट भी जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि कंटेक्स्ट जो है वो आपका लोकेशन होता है, आपका समय होता है। समय के बाद जो है आप किस ओकेजन में बात कर रहे हैं। तो अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूं वो communication in network marketing के ऊपर मैं बना रहा हूं। तो communication के ऊपर में हम बहुत बड़ा जोर देंगे, क्योंकि अगर आपका communication सही रहेगा तो आप अपने प्रोस्पेक्ट को, अपनी बात को, अपने प्रपोजल को, अपने प्लान को, अपनी कंपनी प्रोफाइल को, अपने प्रोडक्ट प्रोफाइल को बहुत अच्छी तरह से समझा पाएंगे। अब vocalics का बहुत बड़ा रोल होता है। vocalics का मतलब आपका वॉइस। स्पीकिंग के अंदर में वॉइस टोनालिटी के ऊपर में बहुत जोर दिया जाता है। कभी आप ऊंची आवाज में बात कर रहे होते हैं, कभी आप धीमे धीमी आवाज में बात कर रहे होते हैं, कभी आप बिल्कुल मध्यम गति में बात कर रहे होते हैं। क्योंकि किसी चीज को जब समझाया जाता है, जब एग्रेशन होता है तो हम अपनी टोनालिटी को रेस करते हैं। जब हम कोई कोई घटना के बारे में, कोई दुखद घटना के बाद में बारे में बात करते हैं तो हम बड़ी धीमे तरीके से बात करते हैं। और जब एक प्रोसेस फ्लो के अंदर में पूरी बात को हम जब समझाते हैं तो हम अपने एनवायरनमेंट को दे, देखते हुए इस चीज को डिजाइन करते हैं। अब communication के अंदर में Oculesics का बहुत बड़ा रोल है। Oculesics मतलब आपका आई मूवमेंट। अभी मैं आपके साथ सीधे बात कर रहा हूं, स्ट्रेट बात कर रहा हूं, कैमरा की तरफ देख के बात कर रहा हूं। अभी मैं अगर आपसे ऊपर देख के बात करने लगूं तो आपको कैसा लगेगा? तो vocalics का एक अपना रोल है, क्योंकि vocalics का मतलब होता है पैरा लैंग्वेज का यूज करना, Oculesics का मतलब होता है आपकी आईज को यूज करना, और आपका ह्यूमन कनेक्शन के अंदर में सबसे जो इंपॉर्टेंट रोल है वो haptics का है।
haptics मतलब टच करना किसी को। हम किसी के पास मीटिंग में जाते हैं तो हम अपना हाथ बढ़ाते हैं हैंडशेक करने के लिए, तो उसको हम haptics बोलते हैं। अब किसी महिला से मिलते हैं तो हमारे देश का जो, जो हमारे देश का तरीका है, हम किसी भी लेडी से जल्दी हाथ नहीं मिलाते हैं, लेकिन वही वेस्टर्न कल्चर में हम हाथ भी मिलाते हैं, हम हग भी करते हैं। तो ये एक आ, बहुत बड़ा मतलब आयाम है जो आपके communication में बहुत मदद करता है। अब फिजिकल अपीयरेंस जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब आप प्रेजेंटेशन करते हैं, अपने प्लान के बारे में बात करते हैं, तो आपका फिजिकल अपीयरेंस कैसा है, तो फिजिकल अपीयरेंस जो है वो आपका एटीट्यूड दिखाता है। तो हमने communication के अंदर में जब एक सेंडर किसी को मैसेज भेजता है तो वो अपने मैसेज को एनकोड करता है। रिसीवर जब मैसेज को रिसीव करता है तो उस मैसेज को वो डिकेट करता है, डिकोड करता है, सॉरी डिकोड करने के साथ क्या होता है, सामने वाला मैसेज को इंटरप्रिटेट करता है और उसको फीडबैक के माध्यम से वो रिस्पॉन्ड करता है। अब communication के आयाम में दो चीजें बहुत जरूरी है। एक, communication में verbal communication होता है। हम verbal communication का मतलब हम जो अपने अपने मुख से जो सामने वाले को बात रखते हैं, दैट इज verbal communication. हम राइटिंग में कोई communication करते हैं, ईमेल के माध्यम से हम किसी को मैसेज भेजते हैं, तो वो हो गया आपका verbal communication. और एक होता है नॉन verbal communication. आपका नॉन verbal communication जो है आपकी प्रॉक्सिमिटी को, आपके दायरे को सिद्ध करता है। आज मुझे कितने स्पेस के अंदर में, कितनी टेरिटरी के अंदर में मुझे बात करना है, उसके लिए proxemics बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। प्रॉक्सिमिटी इज पावर. तो आप जिस स्टेट में, जिस टेरिटरी में अपना प्रेजेंटेशन देते हैं, सामने वाले को कम्युनिकेट करते हैं, अपने पर्सनल अपीयरेंस से अगर आप किसी को कन्विंस कर सकते हैं तो वो आपका क्या होता है, परसुएसिव communication स्किल बाहर आता है। अब कई बार आपने देखा होगा, मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ कि एक प्रोस्पेक्ट ने मुझे कॉल किया, मुझे उन्होंने अपनी कंपनी प्रोफाइल के बारे में बताया, उन्होंने उन्होंने मुझे अपने कंपनी के प्लान के बारे में बताया, उन्होंने अपने कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में बताया। लेकिन जब रेम्यूनरेशन की बात आती है, कंपेंसेशन की बात आती है, तो वो कंपेंसेशन वाला पार्ट जो है वो मुझे अच्छी तरह से कन्विंस नहीं कर सकते हैं। तो वो मुझे कन्विंस नहीं कर पाने की वजह से मैं उनके साथ नहीं जुड़ा। उसके बाद उन्होंने अपने सीनियर से बात कराया, उन्होंने भी मुझे कंपेंसेशन प्लान बहुत अच्छी तरह से नहीं समझा पाए, तो मैं उनके साथ अल्टीमेटली ज्वाइन नहीं किया। तो दोस्तों, communication बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैं राजीव नागर, शक्ति ऑयल्स एंड फैट्स का प्रोपराइटर, इंपोर्टर एंड एक्सपोर्टर। मैं धनवंतरी डिस्ट्रीब्यूटर्स प्राइवेट लिमिटेड में एज ए नेटवर्कर हूं और अभी एक साल से मैं मोटिवेशनल स्पीकर, इंस्पिरेशनल स्पीकर बनने का प्रयास कर रहा हूं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ उसको लाइक करें। अगर आपने कोई प्रश्न करना है तो मेरे से आप कमेंट्स बॉक्स में जाके क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगर आपको सही में अगर वीडियो बहुत अच्छा अगर लगा है तो आप उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ताकि आने वाले समय में मैं networkmarketing को वन बाय वन पूरा डिकोड करूंगा। तो आपकी अगर कोई परेशानी है, कोई समस्या है, तो आप मेरे से networkmarketing रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रश्न करना है तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं। Thank you very much.